नमस्कार दोस्तों, क्या आप भी लोन लेना चाहते हैं? कभी हाँ तो PMMY योजना, Pradhan Mantri Mudra Yojana के तहत आपको लोन मिल सकता है। तो इसके बारे में डिटेल जान लेते हैं कि आपको कैसे अप्लाई करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए।
क्या आप भी लेना चाहते हैं लोन? तो इस योजना के तहत आप लोन ले सकते हैं। ये Pradhan Mantri Mudra Yojana जो भारत सरकार ने लागू की है, तो जान लेते हैं इसके बारे में, ठीक है। यदि आप कोई व्यवसाय शुरू करके अपना अवसर बनाना चाहते हैं, ठीक है, तो आप भारत सरकार आपकी सहायता के लिए मुद्रा योजना एप्लीकेशन फॉर्म 2022 की मदद से आई है। इसके कारण पंजीकरण प्रक्रिया को पूरा करके आप इस योजना के तहत दिए गए लाभ प्राप्त कर सकते हैं उम्मीदवारों के लिए। तो अगर आप भी इस तरह की योजना में रुचि रखते हैं तो सरकार द्वारा दी गई मुद्रा लोन जो है के माध्यम से प्रदान किया गया ये सबसे अच्छा। इस दी गई योजना में विभाग इस प्रकार अधिकतम 10 लाख रुपए की राशि प्रदान करता है, ठीक है। पोषक करके आवेदक का समर्थन करने जा रहा है। साथ ही छोटे स्तर के उद्यम या सीमांत उद्यम इस योजना Pradhan Mantri Mudra Yojana का लाभ लेने के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके कारण सभी लोग हमारे लेख में दिए गए चरणों के अनुसार जो है फॉर्म वगैरह जमा करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। पीएम मुद्रा योजना, इसके अलावा तरुण ऋण योजना जिसमें पीएम मुद्रा योजना 2022 के तहत अंतिम खंड है, ऋण की राशि 5 लाख से 10 लाख रुपए तक है। तो वे उम्मीदवार जो संबंधित विभाग द्वारा दिए गए पात्रता मापदंड में फिट हैं, इस अवसर का उपयोग PMMY, ठीक है, एप्लीकेशन फॉर्म 2022 PMMY PDF के तहत कर सकते हैं और फिर संबंधित पदाधिकारी इसे उल्लिखित उनके विवरण के अनुसार उनसे संपर्क करेंगे। तो मापदंड देख लेते हैं। सबसे पहले आवेदक की आयु 18 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। आवेदक भारत का स्थायी निवासी होना चाहिए। साथ ही आवेदक के बैंक को कोई डिफ़ॉल्टर सूची में नाम नहीं होना चाहिए। बैंक में आवेदक करने के लिए आवेदक की कमाई कम से कम सत्रह हज़ार रुपये इससे ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा आवेदक छोटे या सीमांत व्यवसाय से व्यक्तिगत गैर कॉर्पोरेट या गैर कृषि उद्यम हो सकते हैं। फिर आवेदक को नौकरी में कम से कम दो साल का अनुभव होना चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण, किसी भी प्रकार के उपलब्ध ऋण के लिए आवेदन करने से पहले सभी शर्तें जो है अच्छे से पढ़ लें। पीएम मुद्रा योजना ऑनलाइन, ठीक है, यहाँ दी गई प्रक्रिया के माध्यम से आवेदन करने के लिए आवेदन पत्र 2022 देखें। सबसे पहले उम्मीदवार को Pradhan Mantri Mudra Yojana की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना चाहिए, फिर होगा और फिर होम पेज पर उनके पास पहुँचे, उन्हें आवेदन पत्र का चयन करना चाहिए। उसके बाद ऋण के लिए तीन विकल्प आपको वहाँ पे जो उनकी आधिकारिक वेबसाइट है उस पर आपको तीन विकल्प दिखेंगे नीचे।
ठीक है, आपको यहाँ लोन का प्रकार चुनना होगा। आप यहाँ उपलब्ध डाउनलोड फॉर्म के विकल्प पर क्लिक करें। उसके बाद आपको आवेदन पत्र का प्रिंट लेना होगा और फिर आवेदन पत्र में पूछे गए सभी विवरण दर्ज करें। फिर PMMY के तहत आवेदन करने के लिए आवश्यक दस्तावेज संलग्न करें। तो एक बार जब आप आवेदन पत्र जो है Pradhan Mantri Mudra Yojana समाप्त कर लेते हैं तो आपको अपने बैंक में जाना होगा जिसमें आपका पहले खाता है। ठीक है, अपना फॉर्म जमा करें वहाँ पे, साथ ही व्यवसाय और कार्य से संबंधित जानकारी प्रदान करें। फिर कुछ देर प्रतीक्षा करें। अपने आवेदन संदर्भ संख्या के साथ आप अपने आवेदन की स्थिति का पता लगा सकते हैं, इसलिए इसे भविष्य में उपयोग के लिए सुरक्षित रखें। ठीक है दोस्तों, तो धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कभी आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ जाकर शेयर करें ताकि जो ज़रूरतमंद है उनको ये लोन मिल सके और वो अपना व्यवसाय वगैरह स्टार्ट कर सके दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। कभी आप इसमें आपको लिंक नहीं दिख रही है तो मैं यहाँ पे आपको लिंक भी दे दूँगा, तो वहाँ से आप फॉर्म वगैरह डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।